नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं यूसुफ अली, आप देख रहे हैं SaifNewsLive. आइए नजर डालते हैं आज की खास खबर पर। दोस्तों, पिछले बारह से तेरह दिनों अठारह जुलाई से तीस जुलाई तक मुहर्रम के चलते SaifNewsLive पूरी तरह से बंद था, जिसके बाद आज एक बार फिर मैं हाजिर हूं आप सभी के सामने। आज का मेरा यह वीडियो इन बारह तेरह दिनों के घटे संपूर्ण घटनाक्रम पर बनाई गई एक खास रिपोर्ट को लेकर है। निश्चित ही यह वीडियो जरा बड़ा है, लंबा है, लेकिन इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें, तभी आप दर्शकों को खबर से संबंधित हर बिंदु की बारीकी से समझ आएगी। इस वीडियो को स्किप मत करना, यही निवेदन करना चाहूंगा, और अंत तक जरूर देखना। अब सबसे पहले बात करें इन तेरह दिनों में मची तबाही की, तो आप सभी दर्शक इन तेरह दिनों की तबाही से वाकिफ है। इन तेरह दिनों में आसमान से बारिश के रूप में उतरी आफत ने किस कदर वसई विरार वासियों को न सिर्फ मुसीबत में डाल दिया था, बल्कि कई क्षेत्रों में जिंदगी थम सी गई। संपूर्ण वसई विरार के निचले इलाकों में जल जमाव हो गया, लोगों के घरों में पानी घुस गया, घर के घर डूब गए। कुछ जगहों पर तो इमारतों के पहले मरले तक पानी ही पानी दिखाई दिया। हालात यह है कि वसई सन सिटी और गिरिज जैसे गिने चुने क्षेत्र तो आज भी बरसात के पानी में डूबे हुए हैं। अब सवाल यह है कि इन तेरह दिनों के दौरान क्या इतनी बारिश हुई है कि ऐसे जलभराव की स्थिति पैदा हो जाए? तो इस सवाल का जवाब ढूंढने से पहले इतने दिनों में हुई बारिश के आंकड़ों पर नजर डालते हैं। पालघर जिला मुख्यालय से हर रोज जारी होने वाले प्रतिदिन के बारिश के आंकड़े आप अपनी स्क्रीन पर इस समय देख सकते हैं। इन आंकड़ों में पालघर के की सभी तहसील के आंकड़े दर्शाए गए हैं। हम अभी यहाँ वसई तहसील के आंकड़ों पर नजर डालते हैं और उसकी बात करते हैं। तो हम बात करते हैं उन्नीस जुलाई को जारी आंकड़ों की, जो अठारह जुलाई सवेरे आठ बजे से उन्नीस जुलाई सुबह के आठ बजे तक के चौबीस घंटों के हैं। इन चौबीस घंटों में वसई तहसील में एक सौ तिरपन मिलीमीटर मतलब छह इंच से अधिक बारिश हुई है। उन्नीस जुलाई के बाद बीस जुलाई को दो सौ चार मिली मतलब आठ इंच से अधिक, इक्कीस जुलाई को एक सौ छत्तीस मिली मतलब साढ़े पांच इंच से अधिक, बाईस जुलाई को चौसठ मिली मतलब दो इंच से अधिक, तेईस जुलाई को सत्तावन मिली मतलब दो इंच से अधिक, चौबीस जुलाई को चौसठ मिली मतलब दो इंच से अधिक। यानी कि पहले की अपेक्षा बारिश बारिश रिकॉर्ड कम हो रही है। वहीं पच्चीस और छब्बीस जुलाई के आंकड़े फिलहाल उपलब्ध नहीं है। अब बात करें सत्ताईस जुलाई की, तो सत्ताईस जुलाई को तिरसठ मिली यानी दो इंच से अधिक, और अट्ठाईस जुलाई को एक बार फिर बारिश ने रौद्र रूप अपनाया और सत्ताईस जुलाई से अट्ठाईस जुलाई के चौबीस घंटों के दौरान वसई विरार में एक सौ अड़तीस मिलीमीटर मतलब पांच इंच से अधिक बारिश रिकॉर्ड की गई।
उनतीस जुलाई को छियासठ मिली, दो इंच से कुछ अधिक। और आज की बात करें तीस जुलाई को की, तो इन बारह तेरह दिनों में सबसे कम एक इंच यानी पच्चीस मिली से भी कम सत्रह मिली बारिश आज रिकॉर्ड की गया, सुबह का आंकड़ा है। तो यह था इतने दिनों की बारिश का लेखा जोखा। इसमें सबसे अधिक बारिश दर्ज हुई अठारह और उन्नीस जुलाई के बीच। सिर्फ चौबीस घंटों में आठ इंच से अधिक बारिश हुई थी, जो इन बारह तेरह दिनों में सर्वाधिक थी। लेकिन उससे पूर्व सत्रह और अठारह जुलाई के बीच छह इंच से अधिक बारिश हो चुकी थी। वैसे एक दिन में एक साथ छह इंच बारिश निश्चित रूप से भारी बारिश है, लेकिन इतनी भी भारी बारिश नहीं है कि जल जमाव की स्थिति पैदा हो जाए। बस मामला यहीं से बिगड़ गया। जिस दिन सिर्फ छह इंच बारिश गिरी थी, उसी छह इंच बारिश में मनपा प्रशासन और सत्ताधारियों के नियोजन की पोल खोल दी और बेतरतीब ढंग से बसी वसई तालुका को डुबाना शुरू कर दिया। हम सभी जानते हैं कि वसई तालुका कैसे दिन ब दिन कंक्रीट के जंगल में बदलती जा रही है। भूमाफियाओं द्वारा मोटा मुनाफा कमाने की लालच में वसई तालुका के प्राकृतिक नालों को बुझाया जा रहा है। कई बार सामाजिक कार्यकर्ताओं द्वारा शिकायतें की जाने के बावजूद मनपा प्रशासन व महसूल विभाग द्वारा इन भूमाफियाओं को खुली छूट दी गई है। ऐसे कोई एक दो उदाहरण नहीं है जिसका यहां जिक्र किया जाए, बल्कि सैकड़ों उदाहरण और आप सभी लोग बखूबी जानते हैं। खैर, अब हम आगे बढ़ते हैं उन्नीस जुलाई को सामने आए डरावने आंकड़े पर। आंकड़े की बात करें तो उन्नीस जुलाई को एक ही दिन में आठ इंच से अधिक बारिश रिकॉर्ड की गई। अब जब पिछले चौबीस घंटे की छह इंच की बारिश यानी कि अठारह जुलाई को छह इंच की बारिश में ही जल जमाव हो चुका था, तब अगले दिन की आठ इंच की बारिश ने शहर को तालाब में बदल दिया और सड़कें तो जलमग्न हुई ही, हर तरफ घरों में भी पानी ही पानी दिखाई देने लगा। फिर अगले दिन इक्कीस जुलाई को आसमानी आफत ने अपना कहर ऐसा बरपाना जारी रखा और इक्कीस जुलाई को पांच इंच से अधिक बारिश ने पहले से पानी में डूब रही वसई का हाल बेहाल कर दिया। इन तीन दिनों में कुल बीस इंच के करीब बारिश रिकॉर्ड की गई, जो अपने आप में भयावह और डरावनी कही जा सकती है। इक्कीस जुलाई के बाद बारिश की रफ्तार धीमी हुई और लोगों ने राहत की सांस ली। तब भी निचले इलाके पूरी तरह से जलमग्न ही रहे। हालात ऐसे कि थे कि जिस समय लोगों को राहत देने की जरूरत थी, तब क्षेत्र की राजनीतिक पार्टियां एक दूसरे के खिलाफ आरोप प्रत्यारोप करने में व्यस्त थी और इन सब में पैंतीस साल से वसई की सत्ता पे काबिज bahujanvikasaghadi की भूमिका बेहद निराशाजनक रही है। bahujanvikasaghadi जो अभी तीन सालों से सत्ता से बाहर है, उसने इन हालात के लिए सीधे सीधे मनपा प्रशासन को जिम्मेदार ठहराते हुए खुद जिम्मेदारियों से भाग खड़ा होना ठीक समझा।
हद तो तब हो गई जब बाईस जुलाई को वसई विरार महानगर पालिका में एक सर्वदलीय बैठक बुलाई गई थी, जिसमें bahujanvikasaghadi के दिग्गज और वसई विधायक hitendrathakur एवं नालासोपारा विधायक क्षितिज ठाकुर दोनों विधायक नदारद रहे और जो बविया नेता पूर्व महापौर या सभापति या नगर सेवक जो उस बैठक में पहुंचे वह सभी नेता अन्य पार्टी नेताओं से उलझने लगे। सर्वदलीय बैठक ने हंगामे का रूप ले लिया। क्षेत्र के सभी पत्रकारों ने विधायकों की अनुपस्थिति का सवाल अपनी खबरों में उठाया, तब भी दोनों विधायक खामोश रहे। बविया की लगातार हो रही फजीहत के बाद बविया नेता आजीव पाटिल ने कुछ वक्तव्य जरूर दिए, लेकिन वह भी खुद अपने ही वक्तव्य में उलझ कर उलझ गए। विधायक की भूमिका तो संदेहजनक रही ही, साथ ही साथ पालघर सांसद महोदय राजेंद्र गावित ने भी जनता की तकलीफों को लेकर कोई बड़ा कदम उठाया नहीं, लेकिन उन्होंने राजनीति जरूरी की। डूबे हुए वसई के दौरे पर निकले सांसद ने राजनीतिक बयानबाजी करते हुए bahujanvikasaghadi को इस डूब के लिए जिम्मेदार ठहराया और खाना पूर्ति कर निकल गए। और तो और चुनने गांव की डूब का जिम्मेदार वसई बाबोला से बंगले के बीच वाटर चैनल पर बने तांदुल बाजार को बताया। हालांकि तांदुल बाजार चुनने गांव को डुबाने के लिए जिम्मेदार है भी, क्योंकि तांदुल बाजार बीस मीटर की एक प्राकृतिक नाले पर बनी अनधिकृत इमारत है, जिसकी वजह से चुनने गांव से निकलने वाले पानी का बहाव प्रभावित होता है और पहले के सालों में हमने इस पर कई बार रिपोर्ट बनाई है। इस लिहाज से सांसद महोदय महोदय ने सही कहा, लेकिन तब भी सांसद महोदय ने राजनीति की। हम यह बात इसलिए कह रहे हैं क्योंकि पिछले वर्ष भी बारिश के समय इन्हीं सांसद महोदय ने ऐसा ही बयान दिया था, लेकिन एक सांसद होकर भी इस तांदुल बाजार पर कार्यवाही नहीं करवा पाए और बारिश के आते ही फिर अपना पुराना राग अलाप दिया। सांसद एवं विधायक के बाद दूसरी राजनीतिक पार्टियों की भूमिका की बात करें अगर, तो बाकी पार्टियों ने भी सिर्फ एक दूसरे पर उंगली उठाते हुए दूसरे पक्षों को कटघरे में ही खड़ा किया, कोई खास कदम नहीं उठाया। इक्कीस जुलाई को कम हुई बारिश ने फिर सत्ताईस और जुलाई अट्ठाईस जुलाई को डराया, लेकिन तब तक चंद्र क्षेत्रों को छोड़कर अक्सर में क्षेत्र में स्थिति सामान्य हो गई थी। हालांकि बीच में पच्चीस जुलाई को नालासोपारा पश्चिम की जैनम अपार्टमेंट नामक बिल्डिंग अचानक टेढ़ी हो गई। फिर आनन फानन में उस इमारत में रह रहे सोलह परिवारों को दूसरी इमारत में शिफ्ट कर इमारत पर तोड़क कार्रवाई अंजाम दी गई। इस त्रासदी में हाल यह था कि नालासोपारा पश्चिम के पुलिस स्टेशन की हालत तक खस्ता हो गई और खुद नालासोपारा पुलिस को विषम परिस्थितियों में कामकाज अंजाम देना पड़ा। नालासोपारा पुलिस स्टेशन में सांप भी देखे जाने की बात सामने आई। इन सब के अलावा इन दिनों के बीच अलग अलग हादसों में कुछ लोग अपनी जान भी गंवा बैठे। तुंगारेश्वर नदी में एक कार बह गई थी, जिसे बड़ी मुश्किलों से डूबने से बचाया गया। कुल मिलाकर इन बारह तेरह दिनों में वसई तालुका का सामान्य जीवन जीवन पूरी तरह से अस्त व्यस्त हो गया था और सबके लिए जितनी ये प्राकृतिक आपदा जिम्मेदार है, उससे कहीं अधिक यहाँ का प्रशासनिक फेलियर जिम्मेदार है।
अभी आज के लिए हम यहीं पे आपसे विदा लेना चाहते हैं। आपसे अगली मुलाकात होगी हमारे आगे के वीडियो में। अब दीजिए हमें इजाजत। नमस्कार। हमारे चैनल SaifNewsLive पर अपने व्यापार और सेवा से संबंधित विज्ञापन प्रसारण हेतु दिए गए मोबाइल नंबर पर संपर्क करें।